Aam Aadmi Party सांसद राघव चड्ढा के सस्पेंशन केस में Supreme Court में शुक्रवार 3 नवंबर को सुनवाई हुई। कोर्ट ने राघव को राज्यसभा से उनके सस्पेंशन के मद्देनजर राज्यसभा सभापति से मिलने और बिना शर्त माफी मांगने का सुझाव दिया है। CJI DY Chandrachud ने कहा कि उपराष्ट्रपति पूरे मामले पर सहानुभूतिपूर्वक विचार करके आगे कदम उठा सकता है। मुख्य न्यायाधीश डीवाई चंद्रचूड़ और जस्टिस जेबी पारदीवाला और जस्टिस मनोज मिश्रा की पीठ ने अटॉर्नी जनरल और वेंकटरमणि से दिवाली की छुट्टियों के बाद इस मामले की सुनवाई करने को कहा है। आप नेता पर दिल्ली सर्विस बिल पर पाँच फर्जी साइन कराने का आरोप है, जिसके चलते राघव को संसद के मानसून सत्र के आखिरी दिन यानी 11 अगस्त को राज्यसभा से निलंबित कर दिया गया था। राज्यसभा में 7 अगस्त को रात 10 बजे दिल्ली सर्विसेज बिल पास किया गया था। इससे पहले चड्ढा ने बिल को सिलेक्ट कमेटी के पास भेजने का प्रस्ताव पेश किया था। इस पर अमित शाह ने कहा, मोशन पर चड्ढा ने पाँच सांसदों के फर्जी दस्तखत लगाए हैं। पाँच सांसदों ने दावा किया था कि दिल्ली सेवा विधेयक को उनकी सहमति के बिना सिलेक्ट कमेटी को भेजने के प्रस्ताव पर उनके नाम का उल्लेख किया गया। विरोध दर्ज कराने वाले तीन भाजपा सांसद हैं, वहीं इनमें एक बीजेडी और एक अन्नाद्रमुक सांसद भी शामिल है। इस मुद्दे पर केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने जांच की मांग की थी। अब अगर आपको Supreme Court में राघव चड्ढा की सस्पेंशन केस की टाइमलाइन बताएं तो सस्पेंशन केस में Supreme Court में 30 नवंबर को सुनवाई हुई थी। कोर्ट ने राघव के बेमियादी सस्पेंशन हैरानी जताई थी। कोर्ट ने कहा था कि सदन की कार्रवाई बाधित करने वालों को एक सत्र के लिए सस्पेंड किया जाता है। क्या चड्ढा की गलती उससे भी बड़ी है? कोर्ट ने राघव चड्ढा के वकील और अटॉर्नी जनरल और वेंकटरमणि को संक्षिप्त दलीलें जमा करने को कहा था। कोर्ट ने यह भी पूछा कि क्या आपका सांसद के सदन में माफी मांग लेने से सस्पेंशन रद्द हो सकता है? राज्यसभा से निलंबन केस में 16 अक्टूबर को Supreme Court में पहली सुनवाई हुई। राघव की तरफ से वकील राजेश द्विवेदी कोर्ट में पेश हुए। उन्होंने दलील दी कि किसी सांसद का निलंबन उस विशेष सत्र से आगे नहीं बढ़ाया जा सकता है जिसमें उसे निलंबित करने का फैसला लिया गया हो। ये राष्ट्र महत्व का मुद्दा है। क्या जांच लंबित रहने तक किसी सांसद को निलंबित करने का कोई औचित्य है? राज्यसभा से सस्पेंशन के खिलाफ राघव ने 10 अक्टूबर को Supreme Court में याचिका डाली थी। निलंबन के बाद राघव ने कहा था, मेरा सस्पेंशन आज के युवाओं के लिए भाजपा की ओर से एक सख्त संदेश है। यदि आप सवाल पूछने की हिम्मत करेंगे तो हम आपकी आवाज को कुचल देंगे। मुझे कठिन सवाल पूछने के लिए निलंबित कर दिया गया।